अस्सलाम वालेकुम गाइस, आप देख रहे हैं Mubashar multimedia YouTube channel. आज एक नई फ़ोटो एडिट करने वाले हैं हम अडोब photoshop में। photoshop ओपन कर लिया हमने, लोडिंग हो रहा है। ठीक है जी, photoshop ओपन हो गया। अब हम फ़ोटो ओपन कर लेते हैं अपनी, जिसको हम एडिट करने वाले हैं। सबसे पहले हमने एक फ़ोटो ले लिया है। जो बेसिकली editing में है, आपका सबसे पहला काम ये है कि आपने अपनी फ़ोटो की जो है एक और डुप्लीकेट लेयर बना लेनी है, जिस पे हम काम करने वाले हैं। लेयर हमारी बन गई है। सबसे पहले हम कर्व लेंगे, एडिट में जाएंगे, एडजस्टमेंट में यहाँ से कर्व्स ले लेंगे, ऑप्शंस पे आएंगे। यहाँ से आपने देखना है, ये तीन चार ऑप्शंस होते हैं। आपकी फ़ोटो जो है किस पे अच्छी लग रही है उस पे आपने ओके कर देना है। मैं डार्क और लाइट कलर्स पे काम करने लगा हूँ, ओके कर देंगे। अब नेक्स्ट स्टेप हम जो करने जा रहे हैं इस फ़ोटो में वो ये है, यहाँ से हम एक फ़िल्टर लेंगे। मैं फिल वक्त जो है चैनल मिक्सर का ले रहा हूँ, क्योंकि मुझे कलर्स जो है वो बैकग्राउंड के वो ज़्यादा पहले ज़रूरी है चेंज करना। तो सबसे पहले इधर आ जाएंगे आप इस पैनल में, प्रॉपर्टीज़ में रेड कलर है, रेड के बाद ग्रीन है, ग्रीन के बाद ब्लू है। तो सबसे पहले हम रेड पे काम कर लेते हैं। रेड जो है वो हंड्रेड है, मैं इसको हंड्रेड से कम करने लगा हूँ। यहाँ पे मेरा तकरीबन ठीक है। अब ये ग्रीन है, ग्रीन को मैं येलो में कन्वर्ट करना चाह रहा हूँ। तो अगर आप भी कन्वर्ट करना चाह रहे हैं तो फिर इसकी वैल्यूज़ जो है वो इंक्रीज़ करनी पड़ेंगी बजाय के डिक्रीज़ के। आप देख लें यहाँ पे ये आपको अच्छा लगे, मेरे हिसाब से यहाँ पे ठीक आ रहा है। नेक्स्ट आप नीचे ब्लू कलर है इसी पे ही, ये याद रखिएगा हमने रेड चैनल खोला हुआ है। यहाँ से आप ब्लू पे आएंगे। अगर आपने ग्रीन को येलो में कन्वर्ट करना है तो फिर आपको ब्लू को डिक्रीज़ करना पड़ेगा। तो मेरे हिसाब से यहाँ पे ठीक है। ये था हमारा रेड चैनल। अब हम आ रहे हैं ग्रीन पे। ग्रीन को मैं ऑलमोस्ट डिक्रीज़ कर चुका हूँ और मज़ीद मेरा नहीं ख्याल कि अब वो ब्लू पे आ जाते हैं। ब्लू को अगर आप थोड़ा सा और बढ़ाना चाहें तो यहाँ से बढ़ा सकते हैं। ठीक है जी, ये ओके हो गया है। अब एक मेन चीज़ जो है, चैनल मिक्सर तो हमारा लग गया है। अब ये जो बॉडी का कलर जो है वो चेंज हो चुका है। इसको मैं चाह रहा हूँ कि ये अपनी पहले वाली वापस कंडीशन में आए। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से ब्रश टूल ले लेंगे। याद रखिएगा कि ब्रश टूल की ओपोसिटी और फ्लो जो है वो आपका हंड्रेड होना चाहिए और फोरग्राउंड कलर जो है वो आपका ब्लैक हो। अगर ब्लैक होगा तो जो भी चैनल या फ़िल्टर आपने अप्लाई किया उसको आप ऐसे लगाएंगे अपने सब्जेक्ट पे तो वो आपका जितना भी उस, इस जगह पे काम हुआ है वो आपका रेज कर देगा।
तो मैं अब इसको इरेज करने लगा हूँ क्योंकि मुझे बॉडी के वो जो है वो बिल्कुल भी काम नहीं चाहिए था, मुझे जस्ट इसकी बैकग्राउंड के कलर्स जो हैं वो चेंज करने हैं। तो ये बिल्कुल आराम से और एहतियात से कीजिएगा। जितना आपका बॉडी का पार्ट जो रह गया है या जिसको आप इस फ़िल्टर से बचाना चाह रहे हैं उसको आप ब्रश टूल से वापस पहले वाली नॉर्मल कंडीशन में ला सकते हैं। वीडियो को थोड़ा सा आगे कर रहा हूँ। ठीक है गाइस, तो ये हमारी जो है फ़ोटो पहले वाली नॉर्मल कंडीशन में आ चुकी है। जस्ट आप, आप देख सकते हैं कि जस्ट इसकी बैकग्राउंड जो है उस पर फ़र्क पड़ा है। अच्छा, अब एक चीज़ आपने अगर इसके बाद मैंने अभी काफ़ी सारे फ़िल्टर्स जो हैं वो अप्लाई करने हैं फ़ोटो के ऊपर, तो मैं अब क्या करने जा रहा हूँ कि ये जो मैंने अभी काम किया है इसकी मैं एक सिलेक्शन ले लेता हूँ, यानी जो पार्ट्स मैंने रिमूव किए हैं या मैं चाह रहा हूँ कि इन इन पार्ट्स पे जो है वो कोई भी इफेक्ट या फ़िल्टर अप्लाई ना हो, तो क्या करेंगे, यहाँ पर राइट क्लिक करेंगे, आप इसको यहाँ से ऐड मास्क टू सिलेक्शन है इसको कर देंगे। ये इसको इन्वर्ट सेलेक्ट है, अब इन्वर्स कर लेते हैं। ठीक है, अब मैं यहाँ से क्या करने लगा हूँ, मैं सिलेक्शन को सेव कर लेता हूँ सब्जेक्ट के नाम से। ठीक है, ताकि नेक्स्ट जितने भी मैं फ़िल्टर्स अप्लाई करूँगा तो मुझे बार बार ब्रश टूल को बारीकी से उसके ऊपर ना लगाना पड़े, ये सिलेक्शन ऑटोमेटिक लोड हो जाए और मैं ब्रश आराम से इसके ऊपर लगा दूँ ताकि ज़्यादा टाइम ना लगे। अब नेक्स्ट जो है, नेक्स्ट हम इस पर ह्यू एंड सैचुरेशन अप्लाई करने जा रहे हैं यहाँ पे। ठीक है, ज़्यादा मत कीजिएगा कि ऑकवर्ड सा लगे। ठीक है, अगेन अब मैं क्या करने जा रहा हूँ, यहाँ पे मैं लोड सिलेक्शन करूँगा, यहाँ से सब्जेक्ट के नाम से जो मैं सिलेक्शन की है पहले, ये आ गया। अब आप ब्रश टूल लें, अपने ब्रश को फुल साइज़ में बड़ा कर लें। तो देखा आपने, जो लास्ट टाइम मैंने बारीकी से किया था वो अब मुझे ज़रूरत नहीं रही उसको बारीकी से दोबारा ब्रश करने की, क्योंकि मैंने सिलेक्शन जो है वो ऑलरेडी सेव कर ली हुई है। अब नेक्स्ट जो है मैं इस पर वाइब्रेंस अप्लाई करूँगा, यहाँ जाएंगे, वाइब्रेंस की लेयर लेंगे, ये देखें नुमायाँ जो है वो फ़र्क पड़ रहा है आपका वाइब्रेंस के साथ। मेरे हिसाब से यहाँ पे ठीक है। अगेन वही काम, यहाँ से मैं आऊँगा, लोड सिलेक्शन करूँगा, सब्जेक्ट पे क्लिक करूँगा, ओके किया, ब्रश टूल लेंगे अगेन। और ये मैं सिर्फ इसलिए कर रहा हूँ कि मेरी जो बॉडी है उस पर कोई ज़्यादा असर ना पड़े और फ़ोटो मेरी ख़राब ना हो। तो अब आपके सामने ही है। एक बार सिलेक्शन मैंने सेव कर ली थी, उसके बाद अब मज़ीद जो है मुझे ज़रूरत नहीं है ब्रश को बारीकी से इस्तेमाल करने की, क्योंकि मैंने ऑलरेडी सिलेक्शन जो है वो लोड करके रखी हुई है, जैसे सेव की हुई है, जैसे ज़रूरत पड़ती है मैं लोड कर लेता हूँ। अब नेक्स्ट जो है इसमें हम लेवल्स लेंगे थोड़ा सा फ़ोटो को ब्राइट करने के लिए। देख सकते हैं आप फ़ोटो में जो है वो काफ़ी चेंजिंग आ चुकी है। अब कलर बैलेंस लेते हैं, थोड़ी सी रेडनेस बढ़ाता हूँ मैं, फ़ोटो में कम नज़र आ रही है थोड़ी सी। ये अब जितना मैंने काम किया मैं तमाम लेयर्स का एक ग्रुप बना लेता हूँ कंट्रोल जी के साथ। अब आप देख सकते हैं ये हमारी फ़ोटो है जो वो पहले थी और हमने जो इस पे काम किया है जस्ट तीन से चार स्टेप्स मैंने किए हैं इजीली, जो आपको मैंने समझा दी हैं। इतना मुश्किल नहीं है, चार से पाँच मिनट लगते हैं। आप बारीकी से कीजिएगा, आपका काम बहुत अच्छा होगा और आपको एक अच्छी लुक मिलेगी देखने को फ़ोटो अपनी की। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।